देखिए, हमारे पास कुछ 300 कुछ आ, मामले थे जो पुलिस ने जवाब नहीं दिया था। आ, उन मामलों को लेकर हम डीजीपी से मिले थे। जिस प्रकार डीजीपी मिले वो लगा मुझे जैसे एक फ्रेंड जाता है दूसरे फ्रेंड से मिलने, चाय पीने। वो वो सोच रहे थे मैं सिर्फ चाय पीने आई हूँ और सीरियस नहीं थे, वो तैयार नहीं थे क्योंकि वो मामले हमने पहले भेज दिए थे उनको। ये नहीं है कि मैं लेके गई थी, हमने ईमेल करे थे और वो पेंडिंग थे, इसका मतलब वो पहले एसपीज को मिले हुए थे, एसपीज ने जवाब नहीं दिया था इसलिए वो मामले पेंडिंग थे और हम लेके गए थे, लेकिन उसके लिए वो प्रिपेयर्ड नहीं थे, वो कोई एक्शन टेकन रिपोर्ट नहीं लेके आए थे और इवेड कर रहे थे अपने जवाब भी, मतलब बहुत कैजुअल थे वो। मुझे उस मीटिंग में लगा नहीं कि सीरियसनेस नजर आ रही है। अगर मैं वो 25 मामले जो रेप और डाउरी डेथ के मामले थे या अटेम्प्ट टू रेप के मामले थे, उन पर भी वो बहुत सीरियसली बात नहीं कर रहे थे। मुझे थोड़ा सा डिस्टर्बिंग लगा और मुझे लगा कि ये हाईलाइट करना चाहिए प्रेस के सामने, इसलिए मैंने आज आप लोगों से बात करने की सोची। दूसरी चीज, जो यहाँ के दो मुद्दे हैं जो मैं आप द्वारा उठाना चाहती हूँ, वो सबसे ज्यादा है ट्रैफिकिंग के और विच हंटिंग के। विच हंटिंग बहुत बड़ी प्रॉब्लम है यहाँ पर, उसको सीरियसली नहीं लिया जा रहा। मेरे मुझे लगा था यहाँ नहीं लॉ बना, क्योंकि छत्तीसगढ़ में एक लॉ है और उस पर काम भी बहुत अच्छे से होता है। यहाँ मुझे बताया गया लॉ बनाया है लेकिन इम्प्लीमेंटेशन नहीं है और इसलिए हमें पता भी नहीं है कि लॉ है क्योंकि इम्प्लीमेंट ही नहीं हो रहा वहां पर। तो उस पर मैंने बात की। दूसरा बात ट्रैफिकिंग पे की कि आप महिलाएं यहाँ से क्यों जाती हैं, ये सोर्स है अगर, तो आप सोर्स पे उनको एम्प्लॉयमेंट की मौके क्यों नहीं देते ताकि वो यहाँ से ना जाएं। ये सब बातें मैंने सीएम से की और ऑनरेबल गवर्नर से भी की। यहाँ स्टेट कमीशन नहीं है जब से सरकार बनी है, और जब महिलाओं का मुद्दा होता है मुझे लगता है ये सरकारें सीरियसली नहीं लेती इसको और इसीलिए स्टेट कमीशन बनाती ही नहीं है। बाकी सब बना देंगी, महिला आयोग नहीं बनाएंगी। तो महिला आयोग से के लिए भी मैंने बात की ऑनरेबल गवर्नर, ऑनरेबल सीएम से, दोनों से। I hope after my visit they will take it seriously.
ABP news आपको रखे आगे।